आज के इस वीडियो के अंदर हम बात कर वहले हैं तो आपका उतना ही प्यार उतना ही सपोर्ट आगे भी चानल को बना रहे हैं क्या सब्सक्राइब करने का इसी तरी कि काम करने का डेडिकेशन मुझे मिलते रहे तो आपके इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं वन पर वन एकससाइस के सेगेंड पार्ट के बाद हम लोग शुरू करेंगे क्वेश्यन नमबर सिक्स के साथ क्या दिया देख in the value of the business मतलब आपके ब्रोकर के इंकम पर कोई भी फरक नहीं पड़ रहा है अगर उसके बोन इसके कमिशन का रेट जो 4% हुआ करता था उसको अगर 5% कर दिया जाए तो मतलब पहले ब्रोकर को 4% कमिशन मिलता था अब ब्रोकर को 5% कमिशन मिलेगा लेकिन करमिशन का रेट ब में बताना है find the percentage reduction in the value of the business यानि उस पर्टिक्लर बिजनेस के टोटल वैल्यू में कितना reduction आया है और यह reduction का आपको percentage में बताना है तो अब हम शुरू करेंगे इसके solution के तरफ सबसे पहले question में क्या information आपको दी गई है हमें दिया पता करना है कि इस actual में उस बिजनेस का initial value क्या था तो मान लेते है उस business का initial value 100 रुपया है तो लेक्ट दा initial value of the business बे 100 उस business का initial value 100 रुपेज है अब original rate of commission क्या है तो पहले उसको 4% मिलता था बाद में 5% हो गया तो हम लोग क्या करेंगे मान लोग उस पर उसकी total value 100 रुपेज है अब उस पर 4% हम commission देंगे तो हमारा original income कैसे आएगा 100 रुपेज का 4% तो basic calculation है 100 रुपेज करोगे तो आपको rate बढ़ गया लेकिन इनका पर कोई फरक बढ़ने वाला नहीं है तो मान लेते है इसके बिजनेस की नई value X है मान लो बिजनेस की नई value क्या है X है तो अब आपका rate of commission क्या होगा फाइफ परसेंटेज अब आपका rate of commission क्या होगा फाइफ परसेंटेज पहले 100 रुपा बिजनेस पकड़ा तो उसके चार परसेंट ब्रोकरेज या कमिशन के हिसाब से आपका कितना होगा इंकम टोटल 4 रुपीज हो गया आप बिजनेस की नई value हो गई अब यहां पर ध्यान देना लिए इंकम में कोई भी फरक पड़ने वाला नहीं है पहले उसे जो इंकम मिलते थी आज भी उसे वही इंकम मिलेगी पहले उसे अगर 80 रुपाय मिलता तो तो आज भी उसकी 80 रुपाय मिलेगी भले rate of broker change हो जाएगा तो भी चलेगा यहां पर आपको यहां पर दोनों यानि जो पहले step में 4 आया था और जो second step में 5x upon 100 है वो दोनों को आपको क्या करना है एक्वल करना है क्योंकि income आपकी change नहीं हो रही है अब cross multiplied करो 4 का multiplied 100 से किया तो 400 5x का multiplied 1 से किया तो 5x यानि 5x is equal to 400 5 multiplied में तो divide करते हो तो x के value आजाएगी 80 x के value क् अब यह x क्या था यह x था value of the business यानि विजनेस की नई value कितनी है 80 विजनेस की पुरानी value क्या थी 100 विजनेस की नई value कितनी है 80 तो आपका 20 रुपे का business reduce हो गया यह सर्थ 20 रुपे का business reduce हो गया बट हमें क्या निकालने बोला था find percentage reduction कितना reduction हो रहा है तो आप हम लोग क्या निकालेंगे, यह हमारा reduction कितना है, तो अभी reduction in the business कैसे calculate करेंगे, old value minus new value, old value 100 था, नई value 80 है, तो 100 minus 80, 20 हो गया, divided by old value, 100 minus 80 divided by 100 into 100, cancellation करोगे, तो आपका answer आएगा 20 percentage, तो आपका answer आपको क्या लिखना है, the reduction in the value of the business is 20%, तो there is a 20% reduction in the business, यानि पहले 100 रुपे का business होता था, तो अब 80 रुपे का business है, 100 रुपे आपको 4% मिलता था, अब 80 रुपे 5% ताकि आपकी income में कोई फरक पढ़ना नहीं चाहिए, I hope आपको इसमें कोई दिकत नहीं आएगी, Now move to question number 7, question number 7 क्या कहता है, Mr. Pawan is paid a fixed salary plus commission based on percentage of sales made by him, मतलब Mr. Pawan जो है उन्हें पहली जो first weekly salary है, उसके साथ उनको commission मिल रहा है, और वो commission किस के उपर मिल रहा है, sales के उपर, यानि उन्होंने जितना भी sales किया, उसको क्या मिलेगा, commission मिलेगा, तो क्या हम लोग ऐसा कह सकते है, उसकी total income जो होगी, वो salary plus commission है, yes sir, if on the sale of 68,000 and 73,000 in two successive weeks, मतलब दो हफ़ते उसने कितने का sale किया, तो पहले उसने 68,000 का sale किया, बाद में उसने 73,000 का sale किया, तो commission भी उसे 68,000 और 73,000 पर मिलेगा, he received in all, 9,880 and 10,180, मतलब उसे कितना पैसा मिल रहा है, तो 9,880 और 10,180 उसे पैसे मिल रहा है, इस पैसे के अंदर salary भी है, और commission भी है, salary भी है, और commission भी है, find his weekly salary and the rate of commission pay to him, तो हम लोग इसको कैसे solve करेंगे, सबसे पहले question में हमें क्या-क्या जान करीद दी है, income मतलब क्या, मैंने आपको discuss किया, इंकम कैसे मिल रहे उसको सालिद्डी भी मिल रही है कम श्राइख मिल रहा है तो पहली इंकम की अम बात करेंगे तो पहले विक में उसको तौझ मिल रहां एटन्राटी मिल रहा है इस इकॉर्ट सानिडी Onda recipient कंशन पर ग UC तो दूसरे विक की बात करें तो दूसरे विक में उसकी इंकम कितनी है तैन ताउजन वन एटी इस इकॉर्ट टू सालियरी प्लास अब कमिशन किस पर मिलेगा सेवेंटी त्री तूजन जैसा कि मैंने आपको डिसकास किया अब दो इक्वेशन आपके पास रेडी हो गए अब साब देख़ा आपको लेगा सबस्ट्राइब सनका रिधा इक्वेशन वन फ्रॉम इक्वेशन टू यहने को सबस्टराइब मइन ऊई सब्सक्राइब क्वेशन करेंगे उसक्वेशन चो बढ़ेवाल हैसे माइनस catsYou equation 2 salary plus commission of 73,000 is equal to 10,180 और equation 2 क्या है salary plus commission is equal to 68,000 is equal to 9,880 अब देखो दोनों में salary common है दोनों में क्या common है salary अब हमें क्या करना इसे subscribe या दोगा आपको subscribe करोगे तो नीचे का जो equation होता है उसका symbol क्या होगा बदल जाएगा तो नीचे देखो salary दिया है तो वो minus में हो जाएगा commission on 68,000 प्लस में है तो वो भी minus में हो जाएगा और 9,880 प्लस में है वो भी किस में हो जाएगा minus तो salary salary same है तो salary minus salary cancel येस अभी commission on 73,000 minus commission on 68,000 तो 73 minus 68 कितना होता है 5000 और 10,180 minus 9880 तो 300 आएगा मतलब commission on 5000 कितना आ गया 300 रुपीज ना commission of 5000 तो 300 का मतलब क्या होता है तो rate of commission कैसे निकालोगे 300 5000 आपका multiply में divide करो तो 300 divided by 5000 तो आपका cancellation होने के बाद आपका answer है गा 6 परसेंट है जीरो जीरो cancel करतो जो cancel होता है करतो जो बच गया वह आपका 6% answer हो गया मतलब rate of commission क्या होगे 6 percentage कोई दिक्कत नहीं सब्सक्राइब अब commission on 68,000 हम लोग निकालते एक्वेशन वन को satisfied करेंगे तातो हमको salary मिलेगा तो commission on sale of 68,000 at the rate of 6% आप चाहो तो first equation के साथ करोगे तो भी answer आएगा second equation के साथ करोगे तो भी आपको answer मिलेगा तो 68,000 का 6% कितना 68,000 into 6 upon 100 0000 cancel तो answer आएगा 4080 इस value को आपको equation 1 में put करना है तो equation 1 क्या है 9810 is equal to salary plus commission on 68,000 ठीक है salary कितनी निकालनी है commission 4080 is equal to 9810 तो plus को कर दो minus तो minus करने का है तो आपका salary कितना आएगा 5,800 तो हमें क्या निकालने बोला था weekly salary तो हमारी weekly salary 5,800 और हमें बोला था rate of commission तो हमारा rate of commission क्या है 6 percentage तो last का answer लिक होगे weekly salary of power 1 is 5,800 and the rate of commission is 6 percentage I hope आपको इसमें कोई दिकत नहीं आएगी ना मूट नेक्स्ट वान question number 8 क्या कहता है दीपक salary was increased from 4,000 to 5,000 salary पहले कितनी थी 4000 अब नई salary कितनी है 5000 पहले कितनी थी 4000 अभी कितनी है 5000 salary बढ़ गई yes sir the sales being the same due to reduction in the rate of commission from 3% to 2 percentage sales आपका same है आपका same है बस आपके ब्रोकरेज आपके commission में changes हो गया पहले आपको 3% commission मिलता था अब आपको 2% commission मिलता है मतलब salary बढ़ा दी गई commission कम कर दिया गया salary बढ़ा दी गई commission कम कर दिया गया क्योंकि sale गिर चुकी है his income remain unchanged इसके income पे कोई भी फरक नहीं पड़ रहा है हमें बताना है find his sales क्या है solution में सबसे पहले question में क्या क्या information दिया है तो पहले हम लोग लेता है कि भाई सहाब उसकी sales है X let the sales made by दीपक is X मानलो दीपक ने X का sale किया पहले salary उसकी कितनी थी 4000 जैसा हमने डिसकस के existing salary मतलब अभी की salary पहले 4000 थी बाद में बढ़ा कर 5000 की जाएगी जब उसकी salary 4000 थी तो 3% commission मिलता था पहले salary 4000 थी तो कितना commission मल रहा है 3% तो यहां पर initial income की बात है नहीं पहले income क्या होती थी तो salary plus commission salary 4000 और commission 3% on sale 3% on sale तो आपका 4000 plus 300 3x upon 100 आगया तो आपका equation number one हो गया ठीक है वह दिक्कात नई पहले 4000 रुपय salary थी और 3% commission मिलता था तो 4000 plus 3% on x तो 3x upon 100 आगया equation number one अब आपकी salary क्या हो गया 5000 तो अब salary को increase किया गया 5000 लेकिन commission decrease हो गया तो यहां पर आपकी नई income क्या होगी तो नई income के लिए salary आपके कितनी है 5000 और commission क्या है 2% on x 2% on x 2% क्यों क्योंकि भाई साब आपकी reduction हो गए rate of commission में तो आपका equation क्या बने का 5000 is equal to 2x upon 100 this is equation number 2 आपकी income change हुई है क्या sir नहीं आपकी income change नहीं हुई है तो आपको equation 1 और equation 2 दोनों को क्या करना है equal करना है so if the income is unchanged तो हम लोग क्या करेंगे equation 1 that is 4000 plus 3x upon 100 और 5000 plus 2x upon 100 दोनों को करेंगे सेम अब यहां पर देखते क्रॉस मल्टी ब्लैड करेंगे हम लोग कैसे मल्टी ब्लैड करेंगे 4000 का मल्टी ब्लैड 100 से किया तो 400,000 plus 3x upon 100 is equal to 5000 into 100 तो 500,000 plus 2x upon 100 ऐसा अब नीचे का 100 क्या हो गया सेम अब यहां पर समझने आली बात क्या है 4000 plus 3x upon 100 ना तो 4000 1000 प्लस 3x upon 100 को क्रॉस मल्टी ब्लैड करो 4000 into 100 4,003 x into 1 3x upon 100 तो as it is रहेगा तो 100-100 सेम है तो उपर क्या होगा 4,00,000 plus 3x is equal to 5,00,000 प्लस 2x अब एक साइड साइड चेंज करो तो 4,00,000 प्लस में उधर के क्या हैगा माइनस और 2x प्लस में इधर के क्या हैगा तो आपका एक्स का वैलिव आएका वन लाक रुपीज यह एक्स क्या था आपका टोटल सेल्स था तो उसने कितना सेल्स किया ठीक है डीपक ने वैफक ने एक लाक रुपे का सेल्स किया आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी ठीक है समझ में आरहा है घीरे से 7% on cash sales and 5% on credit sale made by him. मतलब commission मिल रहा है agent को. Cash sale पर 7% credit sale पर 5%. तो बार उसको commission मिल रहा है. Cash sale क्या तो 7% मिलेगा, credit sale पर 5% मिलेगा. If on the sale is 1,200,000 to the agent claim a total commission of 6420. मतलब उसने 1,02,000 रुपे का sale किया. उसने 1,02,000 रुपे का सेल किया, तो उसको 6,420 रुपे मिल रहा है, तो बताओ कि उसका cash sales और credit sales क्या होगा, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, उसका cash sales, अगर मैं cash sales को x लेता हूँ, तो मेरा credit sales क्या आ जाएगा, तो जान दो, cash sales को आपने x लिया, आपका total sales क्या 1,02,000 तो 1 credit sales आ गया, 1,02,000 माइनस x, cash sales पर कितना percent commission, सर 7 percentage, credit sales पर कितना percent, 5 percentage, समझ में आ गया बात, तो cash sales कैसे निकालोगे, commission कैसे बोद रहा है, तो आप लोग commission on cash sales, commission on credit sales, दोनों को plus करेंगे, तो पहला, total commission 6420, question में दिया है क्या, हाँ sir, दिया है, is equal to, commission on cash sales, cash sales आपका क्या है, x, तो x का कितना percent, 7 percent, plus commission on credit sales, credit sales क्या है, 1,02,000 माइनस x, इंटो 5 अपान 100, वह जितका है, अब हम लोग क्या करेंगे, इसको solve करेंगे, तो 6420 as it is, 7 का मल्टिब्लाइट x, तो 7 x अपान 100, plus, 1,02 का मल्टिब्लाइट 5 से करो, minus, 5 का मल्टिब्लाइट x से कर तो आपका आएगा, 5,10,000 माइनस 5 x, अपान 100, simple, नीचे गा नमबर देखो, 100 सेम है, तो उसको common करतो, 6420 is equal to denominator 100 सेम है, तो उपर क्या आएगा, 7 x plus 5,10,000 माइनस 5 x, अब देखो, 7 x माइनस 5 x, तो बचेगा क्या 2 x, तो 6420 into 100 is equal to 2 x plus 5,10,000, तो 6420 is equal to 2 x plus 5,10,000, 5,10,000 plus मैं, माइनस करते बिटा, तो माइनस करने के आपको answer मिलेगा, 132 is equal to 2 x, तो मल्टिब्लाइट में divide करते, तो x का value मिलेगा 66,000, ये x क्या था, सर ये x था मेरा cash sales, तीक है, अब credit sales कैसे निकालो देख, 12,000 minus 66, तो मेरा answer कितना हैगा, 36,000, तो भाई सहाब, आपका cash sales कितना है, 66, और आपका credit sales कितना है, 36,000, तो दिकात नहीं सर, ठीक है, समझ मेरी बात, now move to next question, question number 10 क्या कहता है, 3 cars were sold through an agent of 240,000, 22,000, 22,000, 25,000 respectively, मतला हमने 3 गाड़िया बेची, कितनी गाड़ी बेची है, 3, एक गाड़ी, 24,000, 22,000, 22,000, 25,000, तीन गाड़िया बेची, the rate of commission were 17.5% on first, 12.5% on second, तो पहली गाड़ी का commission मिल गया, दूसरी गाड़ी का commission मिल गया, तीसरी का नहीं मिला, कोई दिक्कत ने, तीसरे को side में रखेंगे हैं, लोग, if the agent all over receive 14% commission on total sales, find that rate of commission paid on third car, सबसे पहला हम लोग क्या देखेंगे बिटा, यह हमें क्या-क्या चीज़ दिया, तीन गाड़ी है, तीन गाड़ी में से पहली गाड़ी, दोलाग चाले, दोलाग बाइस, दोलाग पच्छीस, यह तीन गाड़ी है, तो और उसके कमिशन किसे पर मिल रहा है, फॉर्स्ट गाड़ी पर मिल रहा है, सेकेंड गाड़ी पर, फॉर्स्ट कार 17.5 का rate of commission है, और सेकेंड कार 12.5 का rate of commission है, overall, overall मतलब तीनों गाड़ी हों का मिला तर 14% है, तो भाईस सहाब, टोटल कमिशन कितना, 14% on total sales, तो भाईस सहाब 14% मतलब 14 upon 100, total sales मतलब तीनों गाड़ी का total, तीनों गाड़ी का total, तीन गाड़ी मतलब दो लाग चालिस पर दो लाग बाइस पर दो लाग पर चीज, तीनों को total करें 6,87, 0000 cancel करो, आपका basic calculation multiply करो, तो आंसर है का 96, 180, 96, 180, अब मुझे बता, क्या आपको पहली गाड़ी का commission माल्यूम है, सर निकाल सकते हैं, दूसरी गाड़ी का commission निकाल सकते हैं, यस निकाल सकते हैं, तो commission on first car, 240 का 17.5%, basic calculation 00 cancel को multiply करो, आपका 42,000 आएगा, commission on second car निकाल सकते हैं, yes sir, 22,000 का 12.5%, 00 cancel को basic calculation multiply करो, अब total commission मिल गया, yes, तो rate of commission of third car, तिसरी गाड़ी का commission निकालना है, तो उसको में लोग पकड़ते हैं, X, क्या पकड़ते हैं, X, तो third car गाड़ी का क्या है, 225,000 का X percent, मतलब X upon 100, X upon 100, X upon 100, तो 96,180 total commission, पहली गाड़ी का commission 42,000, सेकेंड गाड़ी का commission 27,750 और तिसरी गाड़ी का 225,000 into 1 X upon 100, अब मिले को बताओ, 96,180 change नहीं होगा, 42,000 और 27,000 दोनों को add करो 69,750 as it is, plus 225,000 plus X upon 100, 69 plus में है, side change करो, क्या हो जाएगा, minus में हो जाएगा, तो 96,180 minus 16 and 750, 2,25,000 के side में कोई भी changes नहीं होगा, उसको as it is carry करो, minus करेगा 26,430 आजाएगा, अब करो conversion, कैसे X अकेला रहेगा, जो denominator के नीचे है, मतलब 100, divide में multiply करो, और 225,000 multiply में divide करो, तो यहाँ पर वही कर रहे हैं हम लोग, 0000 cancel करो, जो बजगया, उसका division करके, आपका answer हैगा, 11.75, मतलब तिसरी गाड़ी पर आपको rate of commission कितना पे करना है, तो sir, तिसरी गाड़ी पर हमें rate of commission 11.75 का पे करना है, I hope, आपको question number 6 से लेके, question number 10 में कोई भी दिक्कत नहीं हैगी, आप हो सकते हैं, तो questions को practice करो, ताकि आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने चाहिए, अगर आपको वीडियो पसना है तो लाइक करो, दोस्तों में ज़रूर शेर किजिए, इसी तरीके की वीडियो के लिए, चैनल को सब्स्थ्प्राइब भी जए, साथी साथ बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर press कीजिए, और हर तरीके के lecture update के लिए, स्वाट बैच के टेलिग्राम चैनल को ज़रूर जाइन कीजिए, जोईन करने के लिए टेलिग्राम डाउनलोड कीजिए डिस्क्रिप्शिन में आपको लिंक मिल जाएगा डारिकली आप वहां से जोईन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल पर आपको सारे के सारे वीडियो की अपडेट मिलेगी नोट्स पि आपको प्रोवाइड किये जाएंगे टैस्ट पेपर्स प्रोवाइड के जाए कि टाइम टॉट ना लाई कंटक्ट किया जाएंके एक्सपर्ट गाइड़ेंस लेक्चर भी होगा डाऊट स्वरिंस सेस्शन भी होगा तो समय समय पर आपकी ज़रूतों के सारी चीज़े वहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी तो मेक शूर कि आप वीडियो को एंड तक जरूर देखे उतना ही प्यार उतना ही सपोर्ट बनाए रखे मिलता मैं आपको अगले वीडियो में एक और नए लेक्चेर वीडियो के साथ तब तके लिए जये हैं